आज हम देखेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के उदाहरण। शून्य और एक के बीच आने वाली दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। यह बड़ा ही आसान है। शून्य और एक दोनों परिमेय संख्याएँ यानी Rational numbers हैं, क्योंकि इन्हें हम क्रमशः शून्य बटे एक और एक बटे एक इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्याएँ होती है। चलिए शून्य बटे एक और एक बटे एक के बीच की दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात करें। इसके लिए हम शून्य बटे एक और एक बटे एक की तुल्य परिमेय संख्याएँ यानी इक्विवेलेंट Rational numbers क्रमशः शून्य बटे ग्यारह और ग्यारह बटे ग्यारह लिख सकते हैं। इसी के साथ हम कह सकते हैं कि इन परिमेय संख्याओं के बीच में एक बटे ग्यारह से लेकर दस बटे ग्यारह इत्यादि परिमेय संख्याएँ हैं। अगला उदाहरण, ज्ञात कीजिए निम्नलिखित संख्याओं में कौन सी संख्याएँ ऋण चार बटे तीन और ऋण दो बटे तीन के बीच नहीं है। यहाँ ऋण दो बटे तीन ऋण चार बटे तीन से बड़ी संख्या है, इसलिए इन दोनों संख्याओं के बीच वही संख्या आएगी जो ऋण चार बटे तीन से बड़ी है लेकिन ऋण दो बटे तीन से छोटी है। चलिए ऋण पाँच बटे छह की बात करते हैं। यह संख्या ऋण चार बटे तीन और ऋण दो बटे तीन के बीच है या नहीं, यह पता करने के लिए हमें इन तीनों परिमेय संख्याओं की तुलना करनी होगी, जिसके लिए हमें इनका हर समान करना आवश्यक है। हर समान करने के लिए हम लस यानी एलसीएम की समझ का उपयोग करेंगे। यहाँ हर छह, तीन और तीन का लस है छह, इसलिए हम तीनों परिमेय संख्याओं का हर छह करेंगे। इसके लिए हम ऋण दो बटे तीन के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करते हैं। इसी तरह ऋण चार बटे तीन के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करते हैं। इससे हमें ऋण दो बटे तीन की तुल्य परिमेय संख्या ज्ञात होगी ऋण चार बटे छह और ऋण चार बटे तीन की तुल्य परिमेय संख्या ज्ञात होगी ऋण आठ बटे छह। ऋण पाँच बटे छह का हर पहले से छह है, इसलिए हम इसे वैसे के वैसे रखेंगे। अब हम देखते हैं कि परिमेय संख्याओं के हर समान है, इसलिए इनके अंशों की तुलना करेंगे। यहाँ ऋण आठ ऋण पाँच से छोटा है और ऋण पाँच ऋण चार से छोटा है, इसलिए ऋण आठ बटे छह ऋण पाँच बटे छह से छोटा है और ऋण पाँच बटे छह ऋण चार बटे छह से छोटा है, यानी कि ऋण चार बटे तीन ऋण पाँच बटे छह से छोटा है और ऋण पाँच बटे छह ऋण दो बटे तीन से छोटा है, इसलिए ऋण पाँच बटे छह द्विपरिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्या है।
अब आइए ऋण बारह बटे पाँच की बात करें। इन तीनों परिमेय संख्याओं की तुलना करने के लिए हमें इनके हर समान करने होंगे। यहाँ हम तीन और पाँच का लस पंद्रह लेकर इनके हर समान करेंगे। यहाँ ऋण दो बटे तीन की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण दस बटे पंद्रह, ऋण चार बटे तीन की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण बीस बटे पंद्रह और ऋण बारह बटे पाँच की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण छत्तीस बटे पंद्रह। चूँकि ऋण छत्तीस बटे पंद्रह ऋण बीस बटे पंद्रह से कम है और ऋण बीस बटे पंद्रह ऋण दस बटे पंद्रह से कम है, इसलिए ऋण छत्तीस बटे पंद्रह ऋण बीस बटे पंद्रह और ऋण दस बटे पंद्रह के बीच नहीं आएगी, यानी कि ऋण बारह बटे पंद्रह यह परिमेय संख्या ऋण दो बटे तीन और ऋण चार बटे तीन के बीच नहीं है। इसी तरह क्या आप पता कर सकते हैं ऋण चौदह बटे नौ इन दोनों परिमेय संख्याओं के बीच आती है या नहीं? प्रयास कीजिए। अगला उदाहरण, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए ऋण शून्य दशमलव तीन और एक दशमलव चार के बीच की दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। हम ऋण शून्य दशमलव तीन और एक दशमलव चार को क्रमशः ऋण तीन बटे दस और चौदह बटे दस इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। इस तरह हम इन संख्याओं को p बटे q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां दोनों के अंश और हर पूर्णांक है और किसी भी संख्या का हर शून्य नहीं है, इसलिए ये दोनों परिमेय संख्याएँ हैं। चलिए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें। ऋण तीन बटे दस एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है, इसलिए इसका स्थान शून्य के बाईं ओर है, लेकिन चौदह बटे दस एक धनात्मक परिमेय संख्या है, इसलिए इसका स्थान शून्य के दाईं ओर है। ऋण तीन बटे दस के ऋण चिन्ह को नजरअंदाज कर हम देखते हैं कि अंश तीन हर दस से छोटी संख्या है, इसलिए ऋण तीन बटे दस का स्थान शून्य और ऋण एक के बीच है। ठीक स्थान ज्ञात करने के लिए हम शून्य से ऋण एक की दूरी को दस बराबर भागों में विभाजित करते हैं और शून्य के बाईं ओर पहले तीन भाग लेकर संख्या ऋण तीन बटे दस दर्शाते हैं। चौदह बटे दस में अंश चौदह हर दस से बड़ी संख्या है, इसलिए यह संख्या एक से बड़ी है। संख्या रेखा पर इसका स्थान ज्ञात करने के लिए हम प्रत्येक इकाई दूरी के दस बराबर भाग बनाते हैं और इनमें से चौदह भाग लेकर संख्या चौदह बटे दस दर्शाते हैं। तो क्या अब आप बता पाएँगे कि इन दो संख्याओं के बीच कौन सी परिमेय संख्याएँ हैं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, इनके बीच परिमेय संख्याएँ हैं ऋण दो बटे दस से लेकर दस बटे दस या एक, ग्यारह बटे दस, बारह बटे दस, तेरह बटे दस। ध्यान रहे शून्य और एक भी परिमेय संख्याएँ ही है। तो आज हमने देखे दो परिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ।